Good morning everybody, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Prime Teams में एक बार फिर। Grenada versus Malaga match number one होगा ये E C S T ten Spain two thousand twenty two के ग्रुप बी के कंपटीशन का, ठीक है। ग्रुप ए के मैचेस हो चुके हैं। ग्रुप ए के मैचेस अगर आपने देखा होगा तो कुछ कुछ प्लेयर्स आपकी जानकारी या फिर नॉलेज में होंगे, जिन्होंने नहीं देखा है आ, कोई बात नहीं, इसमें आपको समझ आ जाएगा कि क्या होने वाला है, ठीक है। ये जो मैच है करतामा ओवल करतामा के में खेला जाएगा। वेदर फोकास्ट की अगर बात करूँ तो बाईस डिग्री सेल्सियस क्लियर वेदर है। वैसे भी टी टेन में बारिश ज़्यादा होती नहीं है, ठीक। उसके बाद टूर्नामेंट और स्टैट्स के इन्फो की तरफ आऊँ तो पिछले सीज़न की मैं बात करूँ तो अच्छी टीम रही थी आपकी कौन, ग्रेनेडा। चार मैचेस खेले थे, एक जीते थे और तीन हारे थे। अब अच्छी टीम बोलोगे आपकी भाई ये चार में से तीन हार गई और एक जीते, आप अच्छी बोले, लेकिन आप अगर मलागा से कंपेयर करें तो अच्छी है, दो मैचेस खेले थे और दोनों हारे थे, ठीक है। अभी तक देखोगे तो इस टूर्नामेंट में इनका कोई मैच हुआ नहीं है इस सीज़न। अब ये पहला पहला मैच है दोनों ही टीम्स का, तो दिक्कत आ सकती है, दिक्कत हमें भी आई है स्टैट्स ढूंढने में, लेकिन जिस जिसके मिले वो मैं आपको बता देता हूँ। टॉस बेस्ड एनालिसिस है ये। फिलिप तोजेन की तरफ जाओगे तो बैटिंग फर्स्ट करते हुए अच्छा करते हैं, ठीक है। उसके बाद रिची अबॉट को देख लो आप, जमशेद उर रहमान के रिकॉर्ड्स देख लो, विकेट्स इनको मिल जाते हैं। उसके बाद आप नीचे आओगे तो ज़्यादा रिकॉर्ड्स आपके पास है नहीं वर्क करने के लिए, लेकिन जो भी हैं आपके मलगा की तरफ से जो भी रिकॉर्ड्स आपको मिल जाएंगे, जिसमें नदीम हुसैन एक अच्छा प्लेयर है, उन्नीस में तैंतीस बनाए थे, ठीक। वकास अहमद ने तेरह में चौदह, सात में जीरो विकेट, और आसिफ तरार के पास दो विकेट थे। अफजल शाह ने जो है फर्स्ट बैटिंग करते हुए चौंतीस बनाए थे और नुमान आबिद अली ने एक बार पंद्रह बनाए थे। तो ये कुछ मज़ेदार मज़ेदार स्टैट्स हैं नहीं। आप वेन्यू की तरफ चलोगे, एक्चुअली करतामा ओवल में होता क्या है तो टोटल एक सौ तिरपन टी टेन के मैचेस हुए हैं, जिसमें एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर जो है एक सौ तीस का होता है, ठीक है। आ, दोनों ही टीम के परफॉर्मेंस की बात करूँ तो ग्रेनाडा ग्रेनाडा ने यहाँ पे अच्छा किया है, चार मैचेस में आ, जो खेले हैं उसमें एक में जीत है, तीन में हार है, और आ, जो है आपकी मलागा अभी तक इस वेन्यू पे जीती नहीं है, ठीक है। ओवरऑल जो समरी निकल के आती है वो ये है कि यहाँ पे स्पिनर्स को जो है फेवरेबल होती हैं कंडीशंस। पेसर्स जहाँ चौवालीस विकेट ले रहे हैं, वहाँ स्पिनर्स जो हैं छप्पन विकेट ले रहे हैं, ठीक है। आ, आगे चलते हैं अपन सीधा प्लेइंग इलेवन पे। तो ग्रेनेडा से स्टार्ट करता हूँ, आकाश तुफ्ची और एंड्रेस टॉरेस आपको ओपन करते हुए दिख जाएंगे, ठीक है, जिसमें आकाश तुफ्ची जो है आपको राइट आर्म ऑफ स्पिन भी डालते हुए दिख जाते हैं। फिर वन डाउन आते हैं फिलिप तोजेन, देखोगे तो चार विकेट इनके नाम है, एवरेज जो है इनका सेवन पॉइंट सेवन फाइव का, स्ट्राइक रेट फाइव पॉइंट टू फाइव का है, ठीक है। गैरी ओब्राइन की तरफ चलोगे तो टोटल इन्होंने रन उन्नीस किए हैं, छः का एवरेज इनका है। रिची अबॉट की तरफ चलोगे, एक मैच खेला है और अच्छा उसमें था, बासठ रन इन्होंने किए थे। जमशीद उर रहमान तीन विकेट ये ले चुके हैं, तेरह का इनका एवरेज है, दस का स्ट्राइक रेट है। फिर नीचे आओगे तो सेवन जेवियर आपके पास है, क्रिस ब्राउन आपके पास है, पॉल कोन, टॉड डेवी और गैरी शाह, ठीक है। तीन चार आपको जो है चार मीडियम पेस ऑप्शन है आपके पास, उसके बाद एक स्पिन ऑप्शन है, ऊपर आकाश तुफ्ची भी स्पिन डाल सकते हैं। टोटल कितने हो गए, तीन दो पाँच और एक छः। उसके बाद भी जमशीदुर रहमान आपके पास है सातवां ऑप्शन, और आप देखोगे तो यहाँ पे फिलिप तोजन एक मीडियम पेसर आठवां ऑप्शन, और फिर रिची एबॉट ने भी बॉल डाली, मतलब नौ बॉलिंग ऑप्शंस के साथ जो है आपकी ग्रेनेडा की टीम उतरती है। अब टी टेन में भाई ऐसा ही होता है, देख लो लक बेस ज़्यादा है, नौ बॉलर्स हैं, आप अगर आप जिस बॉलर को पिक कर रहे हो वो विकेट ले रहा है तो अच्छी बात है। बेंच पे देखोगे तो बहुत सारे लोग बैठे हैं, देख सकते हो आप किसी का भी नाम उठा के।
ठीक है, जिसमें एक जो खेल सकता है एड्रियन राइली, आप उनकी तरफ ज़रूर देख सकते हो, अगर ये खेलते हैं तो इनको थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है, ठीक है। आगे चलते हैं अब अपन मलागा की प्लेइंग लाइन की तरफ। तो नदीम हुसैन एक लौते मुझे दोनों ही टीम्स मिला के अच्छे प्लेयर दिखे हैं, आठ मैचेस में एक सौ चालीस रन, उन्नीस बीस का एवरेज इनका है। हसन जिया के साथ ओपन आ सकते हैं, फिर अली हसन वरना उन्हें। वकास अहमद ने दो मैचेस में अट्ठारह रन किए हैं, सैयद हुसैन ने दो मैचेस में बीस रन किए हैं। उसके बाद आसिम जिया एक राइट आर्म स्पिनर है, एहतिशाम राशिद एक right arm spinner, Nasir the right arm spinner, Asif Tarar एक राइट आर्म स्पिन ऑप्शन है, Mohammad Mohsin right arm fast medium, Mohammad Zaman है फिर इनके पास, ताहिर अकरम, असद अली, अब्दुल्ला खालिद और बहुत सारे प्लेयर्स हैं, जिसमें अगर अफजल शाह अगर आपको खेलते हुए दिख जाते हैं तो दो मैचेस में तैंतालीस ये बना चुके हैं। और नौमान आबिद के बारे में आपको स्टार्टिंग में बताया था, दो मैचेस में सोलह ये कर चुके हैं, ठीक है। तो ये है दोनों ही साइड्स के प्लेइंग इलेवन और उनके प्लेयर्स के रोल। अब जो मेरे लिए टीम हो सकती है वो मैं आपको बता देता हूँ इलेवन चैलेंजर्स ऐप पे, ठीक। एक मिनट की एक्स्ट्रा डेडलाइन इस ऐप पे आपको मिलेगी अगर आप खेलते हो तो, ताकि आपको ओपनर्स वगैरह जो है क्लियर हो जाए लाइव देख के कि हाँ भाई ये ओपन कर रहा है, इसको लेना ज़रूरी है, इसको नहीं, ठीक है। तो फिलिप थाउजेंड एक लौते प्लेयर जो हमें यहाँ से अच्छे लगे थे ग्रेनेडा की टीम से, वहीं मलागा की तरफ से बात करूँ तो वकास अहमद, ठीक, दो प्लेयर्स। बैटिंग सेक्शन पे आओगे तो आपके पास Nadeem Hussain one of the best choices है, ठीक है। उसके बाद हसन जिया, क्योंकि वन डाउन बैटिंग करने आएंगे तो आप उनकी तरफ जा सकते हो। आकाश तुफशी बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करेंगे, इसलिए मैं आकाश तुफशी की तरफ जा रहा हूँ, ठीक। ऑलराउंडर सेक्शन में आओगे तो आपके पास हुसैन के अच्छे पिक है, जिया के अच्छे पिक है और इफ्तिशाम राशिद, आपके पास तीन अच्छे बॉलर्स हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बॉलिंग सेक्शन में आओगे तो जो भी टीम पहले बॉल डालती है उनको मैं फेवर करके जो है टीम बनाऊंगा। मान लो अगर ग्रेनेडा पहले बॉल डाली तो मैं जिया और रहमान की तरफ जाऊंगा और यहाँ से जो है गैरी रेंडल की तरफ मैं जाऊंगा। और अगर मलगा पहले बॉल डाली है तो मैं गैरी रेंडल को ड्रॉप करूंगा और मलगा की तरफ से मोहसिन लूँगा और साथ में तरार को जो है मैं अपनी टीम में पिक करने की कोशिश करूँगा। लेकिन तरार की टीम से मेरे पास सात जो है प्लेयर्स हो जाएंगे, तो उस कंडीशन में मैं क्या करूँगा, उस कंडीशन में मैं यहाँ से इफ्तिशाम राशिद को ड्रॉप करके तरार को ज़रूर अपनी तरार को अपनी ज़रूर टीम में रखूँगा और साथ में एक जो है बैट्समैन में बढ़ा दूंगा किसकी तरफ से, ग्रेनेडा की तरफ से। अब वो कौन हो सकता है, जो भी ओपन करेगा आ, मेरे हिसाब से वो मेरी टीम में रहेगा, ठीक है। अभी मैं कुछ बताना नहीं चाहता हूँ क्योंकि जैसे ही मेरे पास ऑफिशियल अपडेट आई या फिर लाइव देख के जो मैं चेंजेस करूँगा वो मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूँगा। तो अभी के लिए जो आपके पास सेफ चॉइस है जिसके चांसेस है तोरिस, आप उसकी तरफ जा सकते हो, क्योंकि यहाँ पे जब मैंने आपको दिखाया था तो आपको दिख जाएगा कि तोरिस जो है आपको मोस्ट लाइकली मतलब काफ़ी हद तक ओपन करते हुए दिख जाएंगे आकाश तुफरीश के साथ, ठीक है। तो ये चेंज हो सकता है मेरी टीम में, अभी के लिए भी मैं वही कर रहा हूँ, तोरिस को जो है अपनी टीम में पिक कर रहा हूँ, ठीक है। तो टॉस पे डिपेंड करता है कि बॉलिंग में हमें क्या करना है, और टॉस पे डिपेंड करता है तोरिस का भविष्य कि तोरिस हमारी टीम में होंगे या फिर इफ्तिशाम राशिद। एक कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करूँ तो नदीम हुसैन आपके स्ट्रेट अवे जो है कैप्टन हो सकते हैं और जो आपके वाइस कैप्टन है वो सैयद हुसैन। अगर मलागा पहले बॉल डालती है तो, अगर मलागा पहले बैटिंग करती है तो नदीम हुसैन के साथ जिन्हें मैं ट्राई कर सकता हूँ वो थोड़े से रिस्की चॉइस होंगी, लेकिन आकाश तुफसी की तरफ जो है मैं जाना पसंद करूँगा, ठीक है। ये मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन है स्मॉल लीग टीम में। बाकी जो भी चेंजेस होते हैं मैं आपको टेलीग्राम पे ज़रूर अपडेट करूँगा, तो टेलीग्राम पे पहुँच जाना। टी टेन के मैचेस आते हो, ज़्यादा अपन कुछ कर है नहीं सकते, ज़्यादा से ज़्यादा डेटा मिलता है और जो डेटा मिलता है उस पर आप रिलाई भी नहीं कर सकते क्योंकि टी टेन का डेटा उतना मायने तो रखता है नहीं, है ना। तो ये चीज़ें हैं। फाइनल टीम फिर भी मैं दे दूंगा आपको लाइव अपडेट वगैरह देख के टेलीग्राम चैनल पर, तो टेलीग्राम चैनल पर आना मत भूलना। इनकेस आपने वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया वो कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ फाइनल teams लेके, तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.